Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आप जानते ही होंगे कि अभी गर्मियाँ शुरू हो चुकी है और इसके साथ आम का भी सीजन शुरू हो चुका है। आम हमें पक्के हो या कच्चे, दोनों ही बहुत ही अच्छे लगते हैं। आज मैं बनाने वाली हूँ कच्चे aam ki chutney. ये चटनी खट्टी मीठी तीखी बहुत ही टेस्टी बनती है। ये बच्चे को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है और बड़े को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलो मैं इसको बनाना स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पर कच्चा आम लिया हुआ है और मैं इसके छिलके निकालकर इसके छोटे-छोटे पीसेस कर दूंगी। देखिए, बिल्कुल इस तरह आप इसका पीसेस कर लीजिए। मैं यहाँ पर तीन चम्मच गुड़ डाल रही हूँ। अगर आपका आम ज़्यादा खट्टा हो तो आप ज़्यादा गुड़ डाल दीजिए। उसके साथ थोड़े से मैं मूंगफली के दाने डाल रही हूँ। छः से सात लहसुन की कलियाँ जो मैंने टुकड़े में कर लिए हैं उसके, एक चम्मच नमक, बारीक कटा हुआ अदरक का टुकड़ा, थोड़े से पुदीना की पत्तियाँ, थोड़े से धनिया की पत्तियाँ, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और मैं डाल रही हूँ एक चम्मच दही और हमें चाहिए एक गिलास पानी। अब हम इस सारी चीज़ों को मिक्सर के जार में अच्छे से पीस लेंगे और एक गिलास हम पानी का यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए, मैंने अच्छे से मिक्सर के जार में सारे चीज़ों को पीस लिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने चटनी को दरदरा ही पीसा है। आप इसका फाइन पेस्ट कभी मत बनाइए, चटनी का दरदरा ही रहना बहुत ही टेस्टी होता है। और ये हमारी बनकर रेडी हो गई कच्चे aam ki chutney. मैं इस पुदीना से इसके गार्निश कर दूंगी और देखिए ये खाने में भी बहुत ही खट्टी मीठी लगेगी। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you for watching.